ज़िंदगी आइस पाइस। आओ ना पीछे से जाकर मारे उसको धप्पा। कहे घुमाओ हमको पिट्ठू लेकर चप्पा चप्पा। नीली वाली चिड़िया खोजे झबरा वाला पिल्ला। ढूंढे कहाँ छुपा बैठा है नीरा आलसी बिल्ला। गैरेज में है भूत भला क्या। चलो झाँक कर आए, देखे फ़र्स्ट कौन आएगा, कसकर दौड़ लगाएँ। दिन भर खेले हूल गदागद, राजा मंत्री बन ले, इन दोनों में चोर कौन है, आओ बूझे चुन ले। खोजे कहाँ बड़ी वाली उंगली है इस मुट्ठी में, खुशी की तरह छिपी हुई है जीवन की गुट्ठी में। आप सुन रहे हैं कहानी जानी अनजानी, पियूष अग्रवाल के साथ। चलिए आज की कहानी का सफ़र शुरू करते हैं। नमस्कार दोस्तों, आशा करता हूँ आप सब स्वस्थ होंगे, अपना ध्यान रख रहे होंगे और इस कहानी का मज़ा ले रहे होंगे। तो हम हाजिर हैं पिछले सप्ताह की कहानी क्यूट मोहर सिंह का दूसरा भाग लेकर। जानता हूँ आपको बेसब्री से इंतज़ार होगा जानने के लिए कि निखिल सचान जी की क्यूट मोहर सिंह कहानी में आगे क्या हुआ। अगर आपने पिछला एपिसोड मिस कर दिया है तो पहले आप इस कहानी का पहला भाग सुन ले। और आज एपिसोड के अंत में मैं आपको बताऊँगा हमारे अगले एपिसोड के गेस्ट के बारे में भी। तो बने रहिए हमारे साथ। शुरू करते हैं क्यूट मोहर सिंह भाग दो, किताब ज़िंदगी आइस पाइस से। चलो जीप निकालो और हमको चाय की दुकान पर मिलो। सब अपना अपना हथियार लेकर आओ और मुँह पर बांधने के लिए अंगोछा भी। मालिक, आज धूप नहीं है, लू भी नहीं चल रही है। अबे हम सर ना फोड़ दे तुम्हारा। अंगोछा मुँह चिन्हाई से बचने के लिए लाना है। तमंचा लेकर धूप में तफरी तो करते फिरेंगे नहीं। आज कुछ बड़ा हाथ मार के आएँगे, जिससे कि सब हरामियों का मुँह कम से कम साल भर न खुल सके। बड़ा माने? बड़ा माने कुछ भी, जहाँ सबसे ज़्यादा पैसा हो वहीं लूट मारेंगे। सुनार की दुकान, सेठ का घर, तिजोरी, माला, कुछ भी। मालिक बैंक? साधु ने कह तो दिया, लेकिन वो कहते कहते खुद ही रुक गया। मोहर की आँखों में चमक आ गई। साधु और भगत डर गए। उन्हें भी समझ नहीं आ रहा था कि वो बैंक किस मुँह से लूटेंगे। बिना प्लानिंग, बिना सूझबूझ, कोई ऐसे ही बैंक लूटने थोड़े ही चल देता है कि बस अंगोछा बांधे और लूट लिया। लेकिन मोहर की चमक से साफ़ था कि अब वो बैंक लूट के रहेगा। ऐसे मौके पर साधु और भगत बैल हो जाते थे। हाँकने जोतने वाले पर पूरा भरोसा होता था।
ठीक है मालिक, अब तो बैंक ही लूटेंगे। यहाँ के बड़े बड़े हरामियों का पैसा सरकारी बैंक की तिजोरी में बंद है। एक तिजोरी लूट ली तो उन सब की तिजोरी इकट्ठे लुट जाएगी। <laughs> एक घंटे में चाय की दुकान पर मिलो, मोहर ने कहा। साधु और भगत हिरनी की तरह कुलाचे भरते हुए मोहर के घर से फरारी बन निकले। वो गली में आ चाँद निकला वाली पूजा भट्ट की तरह खुश भी थे, हैरान भी और भौचक्के भी। उन्हें उनका मोहर वापस मिल गया था। वो सनात हो गए थे। लावारिस के अमिताभ बच्चन को उसका अमजद खान मिल गया था। मोहर बहुत दिन बाद आज फिर अपनी दुनल्ली साफ़ कर रहे थे। दुनल्ली नथुने फुलाए बैठी थी। मोहर ने उसे तेल दिया और नजाकत से कपड़ा फरमाया तो उसके नथुने शांत हुए। वो दुनल्ली के जहन में झाँक कर आर पर देख सकते थे। उसकी चिलमन के उस पार की दुनिया, इस पार की दुनिया से कहीं अधिक हसीन होती थी। अचानक सुजाता आई तो मोहर ऐसे सक पका गए जैसे सुजाता ने उन्हें पुरानी दिलरुबा की बाहों में देख लिया हो। क्या हुआ? आज अचानक बंदूक क्यों साफ़ कर रहे हैं? सुजाता ने घबरा कर पूछा। बस यूँ ही बाहर तक जा रहे हैं। बाहर जा रहे हैं तो बंदूक लेकर जाने की क्या ज़रूरत है? दुनल्ली तो चोर डाकू लोग लेकर जाते हैं, बदमाश लोग रखते हैं। अरे, कुछ हमारा भी मान सम्मान है इधर। हम बिना बंदूक के कहीं नहीं निकलते। हमारी सहेली ने कहा था कि मोहर सिंह दबंग आदमी है, लेकिन पापा ने कहा था कि सहेली तुमसे जलती है, इसलिए झूठ बोल रही होगी। वो सच कह रही थी क्या? एक नंबर की झूठी है तुम्हारी सहेली। हम कोई दबंग उबंग नहीं है, ठेकेदार है, इज्जतदार है। हाँ तो फिर अभी रुक जाइए ना। अरे क्यों भाई? बोले हैं ना कि अभी आते हैं, जरा सा टहल कर। स्टार प्लस पर साथ निभाना साथिया शुरू होने वाला है। हम हमेशा साथ में देखते हैं। आप ऐसे कभी भी हमको अकेला छोड़कर नहीं गए हैं संडे को। अकेला छोड़कर नहीं गए हैं? तुम कोई बच्ची थोड़े ही हो। हम अपना काम निपटा कर आ जाएँगे। इतने दिन से तो घर में घुसे हैं तुम्हारे चक्कर में। सुजाता को ऐसे जवाब की उम्मीद नहीं थी। उसकी गोल गोल आँखों से एक मोटा सा आँसू गालों पर ढुलकर टप से ज़मीन पर गिर गया। ऐसा पहली बार हुआ था कि मोहर की किसी बात पर सुजाता को रोना आ गया हो। वो बिना कुछ कहे अंदर के कमरे में चली गई और दरवाज़ा अंदर से बंद कर लिया। मोहर का दिल पसीज गया। उन्हें इतना बुरा पहले कभी नहीं लगा था, या अगर लगा भी था तो उन्हें वह क्षण याद नहीं आ रहा था। ये क्षण ताज़ा था, सामने था।
वो सुजाता को मनाने के लिए उससे दरवाज़ा खोलने की दरख्वास्त कर रहे थे, लेकिन सुजाता कुछ जवाब नहीं दे रही थी। अब ये एक ऐसी सिचुएशन थी जिसमें मोहर कभी पहले नहीं फंसे थे। यदि मोहर को इस सिचुएशन को एक शब्द में बयां करना होता तो वो शायद इसे विचित्र बयां करते। उन्हें सुजाता को मनाने के तरीके का आइडिया लग तो रहा था, लेकिन एक शर्म थी जो उन्हें उस तरीके का पल्ला पकड़ने से रोक रही थी। ये शर्म वैसी ही थी जैसे आपने पहले कभी ऐसा शब्द न बोला हो जिसे सभ्य समाज में बोलना कुफ्र समझा जाता है। मसलन, आप नाबालिग उम्र में दोस्तों के बीच स्त्री पुरुष के शरीर के प्राइवेट हिस्सों का नाम ले दे, या फिर हिंदी के लेखक सेक्स शब्द की चर्चा छेड़ दे, या आप किसी मोहतरमा के सामने ऐसे अतरंगी कपड़े का नाम ले दे जो वो पहन सकती है लेकिन आप नहीं। फिर भी मोहर सिंह ने हिम्मत की, क्योंकि सुजाता को मनाना बेहद ज़रूरी था। इसलिए उन्होंने वो कदम भी उठा लिया जो उन्हें हद दर्जे तक असहज बना देता था। मोहर सिंह ने सुजाता को जानू कहा। जानू प्लीज़ दरवाज़ा खोलो। मोहर ने दरवाजे पर कान लगाकर सुना, अंदर कुछ खटपट न हुई। इस समय बस उसकी खुद की धड़कन सुनाई देती थी। उन्होंने फिर से हिम्मत की और कुफ्र की दिशा में दूसरा कदम बढ़ाया। मेरी जान दरवाज़ा खोलो, फिर भी कोई खटपट नहीं हुई। डार्लिंग, सुजाता मेरी रानी। इस बार मोहर की धड़कन के अलावा खटिए पर से हल्की चू की आवाज़ सुनाई दी। लाडो, मेरी गुड़िया, दरवाज़ा खोलो ना, आगे से ऐसी गलती नहीं होगी। सच में तुम्हारी कसम खाकर कहता हूँ, चाहो तो तुम मुझे मार लो, लेकिन ऐसे गुस्सा मत हो। और मोहर सचमुच रोने लगे। सुजाता ने भागकर दरवाज़ा खोला तो मोहर के गाल आंसुओं से तर हो रखे थे। वो इसके पहले शायद ही कभी इस तरह रोए हों। बचपने का मुझे पता नहीं, या ये भी हो सकता है कि मोहर कभी कठोर इंसान न रहे हों। बस वो कभी ऐसे नाजुक परिस्थिति में होकर गुजरे ना हो। सुजाता ने उन्हें कस के गले से लगा लिया और वो मुस्कुराने लगी, इतराने लगी। इस समय उसके चेहरे पर ममता का भाव था और वो मोहर के आँसू पोंछ रही थी। सुजाता के हाथ लगाते ही वो और ज़ोर से रोने लगे। पता नहीं क्यों, लेकिन सुजाता ने उन्हें रोने दिया। शायद इसलिए क्योंकि इस वक्त रोना यह बताता था कि सुजाता को वो किस हद तक प्यार करते हैं। आपने मुझे किस नाम से बुलाया था? हम्म हम्म क्या? फिर से कहिए ना।
नहीं। फिर से कहिए ना बस एक बार। मोहर शर्मा गए। सिर्फ़ शर्माए नहीं, बल्कि बेइंतहा शर्मा गए। वो तो भला हो भगत और साधु का, जिन्होंने बेवक्त फ़ोन करके मोहर को इस सिचुएशन से निकाल लिया। साधु की आवाज़ में एक अजीब सा उत्साह था। अरे दद्दा, कहाँ रह गए आप? हम लोग कब से आपका वेट कर रहे हैं इधर। हम आज नहीं आ पाएँगे, मोहर ने सुजाता की आँखों को देखते हुए कहा। वैसे वो ये बात सिर्फ़ सुजाता को सुनाते हुए कहना चाहते थे। सुजाता मुस्कुराई, या शायद अचानक मिले मान से शर्माई भी। मोहर ने दोबारा दोहराया कि वो आज नहीं आ पाएँगे और उन्होंने फ़ोन रखकर सुजाता को कस कर गले लगा लिया। कल चले जाइएगा, बस आज हमारे पास रुक जाइए, सुजाता ने कहा। मोहर रुक गए और दोनों साथ निभाना साथिया देखने लगे। उसके बाद वीरा एक वीर की अरदास आया और फिर दिया और बाती हम। इन सब के बाद शाम चार बजे हिंदी फीचर फ़िल्म भी आ गई। दिन कुछ यूँ ही गुजर गया जैसे गुजारने की ज़रूरत ही ना पड़ी हो। रात में सुजाता की बाहों में सोते हुए मोहर ने तय किया कि वो अगली सुबह उठते ही अपनी बंदूक लेकर निकल जाएँगे। सुजाता का सोता हुआ चेहरा देखकर वो ये भी सोच रहे थे कि अगर वो ये सब गलीच काम बंद कर दे तो वो ऐसा क्या कर सकते हैं जिससे उनका घर चल जाए। और वो आखिर सुजाता को बता भी सके कि वो क्या कारोबार करते हैं। सुजाता जब सोती थी तो अक्सर ऐसे चेहरे बनाती थी जैसे छोटे बच्चे सोते मचकते बनाते हैं। मोहर ने ऐसा पहले कभी नहीं देखा था, या शायद देखा हो पर गौर न फरमाने की वजह से उनसे कुदरत की ये नेमत नजरअंदाज हो गई हो। वो यही सोच रहे थे कि वो हर रात सोया ही ना करे ताकि वो सोती हुई सुजाता को घंटों निहार सके। खैर, सुजाता सो गई और अगले दिन सुजाता के उठने से पहले मोहर साधु और भगत को जीप पर बैठाकर सरकारी बैंक लूटने के लिए निकल पड़े। साधु और भगत की उमंग का कोई और छोर न था। वो जीप में बैठे इतने खुश थे जैसे बच्चे अपने पिताजी के साथ मेला देखने जा रहे हों। खुशी का आलम यह था कि वो इस बारे में सोच ही नहीं पा रहे थे कि वो बैंक लूटने जा रहे हैं, और उसका तुर्रा ये कि उन्हें हवा भी नहीं थी कि बैंक लूटने का कार्यक्रम कैसे संपन्न होगा। तिस पर मोहर भी इतना आराम से बैठे हुए थे जैसे वो बैंक नहीं बल्कि परचून की दुकान लूटने जा रहे हैं। साधु और भगत ने अंदाजा लगाया कि वो पंद्रह मिनट में बैंक पहुँचने वाले हैं। भगत ने साधु से इशारे से पूछना चाहा कि महाराज, प्लान क्या है? क्या हम जाते ही फायर शुरू कर देंगे और पैसा लेकर भाग जाएँगे? साधु ने गमछा उठाया और भगत को दिखाते हुए चेहरे पर बाँध लिया। गमछे से बस आँख और नाक ही झांक सकते थे। भगत ने भी इशारा समझते हुए चेहरे को गमछे में अच्छे से पैक कर लिया। साधु ज़ोर ज़ोर से हंसने लगा।
काहे हंस रहा है बे? भगत ने पूछा। हम दोनों जुड़वा लग रहे हैं। साधु ने किसी तरह से अपनी हँसी पर सेमी कॉलन लगाते हुए जवाब दिया। तू गधा है क्या बे? इसमें गधा वाली कौन सी बात हो गई? ठाकुर जी से पूछ लो। क्यों ठाकुर जी? साधु ने मोहर सिंह से डरते डरते पूछा। मोहर सिंह ने जवाब नहीं दिया। वो अपने फ़ोन में उलझे नज़र आए। सुजाता उन्हें सुबह से कई बार कॉल कर चुकी थी, लेकिन मोहर सिंह फ़ोन नहीं उठा रहे थे। वो इस सोच में उलझे थे कि सुजाता किस बात को लेकर दुखी हो गई होगी। मोहर सिंह के हिसाब से सुजाता के नाराज़ होने की एक वजह ही हो सकती थी कि कल रात उसने दाल फुलाई हुई होगी, जिसे वो सुबह सुबह मोहर के लिए दाल के पकौड़ी छानती, लेकिन मोहर सिंह बिना पकौड़ी खाए ही आ गए। एक वजह यह भी हो सकती थी कि आज उन्होंने सुजाता के हाथ की बनाई हुई चाय नहीं पी। और तो और, आज जब सुजाता किचन में चाय बना रही होंगी तो उसे किचन से बेडरूम तक वापस खींच लाने के लिए मोहर नहीं आए। सुजाता को सुबह सुबह वाली वो आधे घंटे की दूसरी नींद रात भर की नींद से ज़्यादा पसंद थी। इसी कवायद को उधेड़ते, खोलते, सुलझाते, बुनते मोहर सिंह दुखी हो रहे थे। मोहर सिंह को फ़ोन पर उलझा देख साधु और भगत को अंदेशा हो रहा था कि ठाकुर जी उनके साथ जीप में बैठे ज़रूर हैं, लेकिन उनका दिलो दिमाग अभी भी सुजाता की पाजेब में छोटे छोटे घुंघरुओं में छनक रहा है। एक वो वक्त भी था जब मोहर सिंह लूट पर निकलते तो रास्ते भर दुनल्ली के नथनों से आसपास के गुजरते हर नर मादा जानवर गाड़ी को तब तक घूरते रहते जब तक कि वो अपनी कल्पना से उसका शिकार न कर ले। ऐसा कभी नहीं हुआ कि उन्होंने मौकाए वारदात पर पहुँचने से पहले रास्ते में इक्का दुक्का पंछी न मार गिराए हो। खैर, वो सरकारी बैंक पहुँच गए। जीप गेट पर रोकी गई। पहले गेट में सिपाही को लपेटना है। घुसते ही एक आदमी सिपाही को घपच देगा और दूसरा आदमी मैनेजर को धरेगा और हम हाल के बीचों बीच खड़े रहेंगे ताकि कोई भी कस्टमर फैंटम बनने की कोशिश ना करे। समझ आई बात? जी सरकार। साधु, मैनेजर तुम्हारे जिम्मे और भगत सिपाही तुम्हारे हवाले। मालिक, बुरा न माने तो हम मैनेजर को धर लें और साधु सिपाही को धर लेगा। भगत ने डरते डरते पूछा, काहे बे, वारदात चालू करने से पहले ही फटने लगी तुम्हारी? मोहर ने इंक्वायरी की। नहीं मालिक, बात वो नहीं है, बस हमें मैनेजर बी एन सिंह को ही धरना है। मालिक, इसका फटता है, हम बता रहे हैं ना, सिपाही के पास होगा बंदूक और मैनेजर होगा निहत्ता, इसलिए फट रहा है इसका। साधु ने विरोध जताया। नहीं, हमारा फट नहीं रहा है। बीएन सिंह को इसलिए धरना है हमको क्योंकि वो हमारा अकाउंट खोलने से मना कर दिया था। कह रहा था कि गारंटर लेकर आओ, राशन कार्ड लेकर आओ, हई लेकर आओ, हाउ लेकर आओ, नहीं तो अकाउंट नहीं खुलेगा। हम भी सोच लिए थे कि साला एक दिन इसी का अकाउंट खोल कर रहेंगे हम। अबे ठीक है बे, जाओ तुम मैनेजर को धरो और साधु सिपाही को धरेगा। हाँ जी मालिक। दोनों ने और ज़्यादा मुस्तैद होते हुए जवाब दिया, अगर दोनों में से कोई भी कमज़ोर पड़ रहा होगा तो हम उसके फ्रंट पर सपोर्ट करेंगे और यदि ज़रूरत पड़ी तो फायर कर देंगे। एकदम ठीक। तुम लोग जरा अंदर घुसकर कार्रवाई चालू करो, हम एक फ़ोन करके आते हैं। मालिक, इस वक्त फ़ोन? हाँ, फ़ोन करके सुजाता को शांत कर दे। साला चौबीस बार फ़ोन बज चुका है और सत्रह ठो मैसेज पड़ा हुआ है। न जाने इसको मैसेज करना कौन सिखाया है। लेकिन मालिक, अबे दो मिनट ठंड रखो ना जी, बोले ना आ रहे हैं अभी। तुम दोनों तब तक अंदर जाकर सिपाही और मैनेजर को लपेटो, दोनों को बांधकर हॉल के बीचों बीच डाल देना और हम उतनी देर में फ़ोन कर कर आ जाएँगे। साधु और भगत हुक्म बजाने के लिए अंगोछे की गांठ कसकर अंदर जूझ पड़े और मोहर सिंह ने बाहर से शटर गिरा दिया। भगत ने बीएन सिंह को पेला और साधु ने सिपाही को। बीएन सिंह बंदूक देखकर तो वैसे ही चौंक पड़ा और खुद ही सरेंडर की मुद्रा में हॉल के बीचों बीच घुटने पर बैठ गया। सिपाही इतना बूढ़ा था कि फायर करना उसके बस की बात ही नहीं थी। अगर वो बुढ़ापे पर विजय पाकर फायर करने की सोचता भी तो भी बंदूक ठाए नहीं हो पाती, क्योंकि उसकी बंदूक उससे भी अधिक बूढ़ी थी। इधर मोहर ने कॉल करने से पहले मैसेज चेक किए। सत्रह मैसेज सुजाता के थे। दो एक मैसेज पढ़ते ही मोहर का चेहरा, जो धूप और लू से अभी तक लाल नहीं हुआ था, घड़ी भर में लाल हो चला और अगली ही घड़ी लाल से पीला हो गया। पहला मैसेज था, आज हमारा बर्थडे है, आपको इतना भी नहीं पता? दूसरा मैसेज था, आप हमको बिना बताए कहाँ चले गए, अब हम आपसे कभी बात नहीं करेंगे। उसके बाद, हम समझ गए हैं कि आप हमसे प्यार नहीं करते, से लेकर अगर आप एक घंटे में घर वापस नहीं आए तो हमारा मरा मुँह देखेंगे तक हर एक मैसेज के अंत में दुखी वाली स्माइली भी बनी हुई थी। मोहर की आँखों के सामने सुजाता का कल वाला रोता हुआ चेहरा कौन गया। जैसे तैसे कड़े मन से दस मैसेज झेले तो ग्यारहवां मैसेज उनकी छाती के पार नश्तर की तरह उतर गया। उसे बर्दाश्त कर पाना उनकी बूते के बाहर था। सुजाता ने लिखा था, घर में दुनल्ली भी नहीं है, सच में आप कहीं चोर डाकू तो नहीं? और उसके बाद, हमारी सहेली सच कहती थी, आप सचमुच बुरे आदमी हैं, हम काहे शादी किए आपसे?
मोहर सिंह को बहुत बुरा महसूस हुआ। अचानक ही उन्हें लगने लगा कि वो सचमुच बुरे आदमी हैं। ये अपराध बोध, ये गिल्टी वाली फीलिंग उन्हें पहले कभी नहीं हुई थी। तब भी नहीं जब उन्होंने हलकन सिंह के ढाबे पर बैरे का सिर बियर की बोतल से फोड़ दिया था। तब भी नहीं जब उन्होंने हलकान सिंह का ढाबा लूट कर पहली बार डकैती को अंजाम दिया था। और तब भी नहीं जब उन्होंने पहली बार एक सुनार की दुकान में घुसकर उसकी जांग में गोली मार दी थी। उधर भगत और साधु कार्यवाही के अगले स्टेप की जानकारी न होने की वजह से मोहर के इंतज़ार में बीएन सिंह और सिपाही को धुने जा रहे थे और इधर मोहर सिंह रुआसे होकर सुजाता को फ़ोन पर फ़ोन किए जा रहे थे। मोहर का गला इतना रूंध गया था कि अगर सुजाता फ़ोन उठा भी लेती तो उनसे हेलो भी नहीं बोला जाता। वो खुद नहीं समझ पा रहे थे कि उन्हें इतना रोना क्यों आ रहा था और इसी वजह से वे जीप में छुपकर बैठे हुए थे, क्योंकि यदि कोई उन्हें रोते हुए देख लेता तो वो किसी को मुँह दिखाने के काबिल नहीं रहते। जब बार बार फ़ोन करने पर भी सुजाता ने फ़ोन नहीं उठाया तो उन्हें किसी अनहोनी के डर ने आकर ज़ोर से घपच लिया। उन्होंने सुजाता का आखिरी मैसेज दोबारा पढ़ा, अगर आप आधी घंटे में घर वापस नहीं आए तो हमारा मरा मुँह देखेंगे। कहीं सचमुच सुजाता ने कुछ अनाप शनाप तो नहीं कर लिया, जैसे एक दिन मोहर की माँ ने कर लिया था। मोहर ने जीप स्टार्ट की और तुरंत ही घर भागने को हुए तो उन्हें सूद आया कि अंदर भगत और साधु उनका इंतज़ार कर रहे होंगे। जीप वापस बंद करके वो अंदर को दौड़ पड़े। मोहर सिंह ने शटर उठाकर देखा तो भगत और साधु बीएन सिंह और सिपाही को मार पीट कर थक चुके थे। बैंक में कुल जमा दस बारह लोग रहे होंगे, जो ज़मीन पर एक लाइन से बैठे हुए ये सोच रहे थे कि अंगोछादारी ये दोनों डकैत आखिर चाहते क्या हैं। मोहर सिंह के इंतज़ार में भगत और साधु कुर्सी पर बैठे हुए थे। साधु अपने नोकिया 1100 पर रिंगटोन बदल बदल कर टाइम पास कर रहा था और भगत अपने मोबाइल पर स्नेक खेल रहा था। यदि वो जल्दी आउट हो जाता था तो उसकी फ्रस्ट्रेशन बीएन सिंह के सर पर फोड़ देता था। दोनों बस इसी खुशी में मग्न थे कि आज बड़े दिनों बाद उन्हें दबंगाई का मौका मिला। ए साधु, चलो निकलो जल्दी से। मालिक, हम साधु नहीं, हम भगत हैं। आप गमछे की वजह से पहचान नहीं पाए ना? भगत ने गमछे के अंदर से मुस्कुराते हुए कहा, अबे साला भगतवा, नाम काहे बता रहा है हमरा? साधु ने गमछे के अंदर से चिल्लाते हुए कहा, अबे नाम जान के क्या उखाड़ लेंगे ये लोग? शक्ल पे तो हम लोगों ने गमछा बांधे हुए है। बस मालिक आप ही का इंतज़ार कर रहे थे। बस आप अपने शुभ हाथों से तिजोरी खोल दीजिए और हम लोग सारा पैसा बैग में भरना शुरू करते हैं, साधु ने कहा।
नहीं, तुरंत वापस चलो, यहाँ कोई डकैती वकैती नहीं हो रही है। मालिक, ये ये क्या कह रहे हैं आप? भगत ने घिघियाते हुए कहा। भगवान के लिए ऐसा न कहिए, साधु ने रिड़ियाते हुए कहा। कह दिए ना, यहाँ कोई डकैती नहीं हो रही है। इन दोनों को खोलो और तुरंत हमारे साथ जीप में बैठो, नहीं तो हम अकेले ही निकल रहे हैं। दोनों का इंतज़ार किए बिना मोहर वापस जीप स्टार्ट करने दौड़ पड़े। गुस्से में साधु और भगत ने जाते जाते एक मिनट में बीस लातों की रफ्तार से बीएन सिंह और सिपाही को फिर से तीन मिनट धुना और उन्हें खोले बिना ही वो जीप में सवार हो लिए। दस मिनट के भीतर मोहर सिंह ने दोनों को नाके पर पटका और दन दनाते हुए अगले दो मिनट में अपने घर की ओर दौड़ पड़े। ज़ोर से दरवाजे को धक्का मारा तो दरवाज़ा पहले से ही खुला हुआ था। शायद सुजाता उनके आने का इंतज़ार कर रही होगी। इसी अधीरता में उसने दरवाज़ा खुला छोड़ दिया होगा। सुजाता सोफे पर सिकुड़ कर बैठी हुई थी और रोते रोते गठरी सी बन गई थी। मोहर ने चैन की सांस ली। जैसे भी थी, सुजाता उनके सामने थी। मोहर सुकून से हाँफ रहे थे, क्योंकि उन्हें पता था कि वो सुजाता को जाकर प्यार से मना लेंगे। वो आसानी से नहीं मानेगी, लेकिन आज वो चाहते भी नहीं थे कि सुजाता आसानी से मान जाए। वो चाहते थे कि सुजाता उनसे रात भर रूठी रहे और वो उसे रात भर मनाते रहे। पूरी रात मनाने की मशक्कत के बाद जब वो मान बैठे तो मोहर की गोद में सुकून से सो जाए और मोहर उसके सोते मचकते चेहरे को तरह तरह की शक्लें बनाते तब तक देखते रहे जब तक वो दोबारा खुद न उठ जाए। मोहर ये सोचकर मुस्कुराने लगे कि सुजाता जब सुबह उठ जाएगी और चाय बनाने के लिए किचन में चली जाएगी तो वो उसे किचन से वापस खींच लाएँगे। उसी आधे घंटे की नींद लेने के लिए जो सुजाता को रात भर की नींद से भी अधिक पसंद है। जब वो उसे कसकर पकड़कर बिस्तर पर खींच लेंगे तो सुजाता झूठ मूठ कहेगी, छोड़िए ना, चाय उबल रही होगी। और मोहर हर बार की तरह शरारत से मुस्कुराते हुए कहेंगे, अरे छोड़ो भी, इधर तुम्हारे विरह में हम उबल रहे हैं और तुमको चाय के उबलने की चिंता आन पड़ी है। और फिर सुजाता उनकी गोद में आकर साधिकार बैठ जाएगी और कहेगी, आप भी ना बड़े क्यूट हैं, क्यूट मोहर सिंह। तो कहिए, कैसे लगे मोहर सिंह के मिजाज आपको? कहानी का मज़ा आया या नहीं? कहते हैं कि प्यार में अच्छे अच्छे बदल जाते हैं, फिर वो डाकू हो या नेता। क्या आप इस बात से सहमत रखते हैं? हमें ज़रूर लिख भेजें hello at the rate Piyush Agarwal dot com पर। जैसा कि मैंने शुरुआत में कहा, अगले हफ़्ते हमारे गेस्ट एपिसोड में एक बहुत ही खास मेहमान जुड़ने वाले हैं।
आप उन्हें जानते भी हैं। उनका नाम है अनुराग शर्मा जी, जिनकी कहानी एक और इंसान को एपिसोड 12 में आप लोगों ने ढेर सारा प्यार दिया। तो इंतजार कीजिए अगले शुक्रवार का, जब हम कहानी भी पढ़ेंगे और उनसे बातचीत भी करेंगे। बस आज के लिए इतना ही। हमें सब्सक्राइब करना न भूलें आपकी पसंदीदा पॉडकास्टिंग ऐप पर। हम Apple podcast, Google, Saavn, Spotify, Gaana, YouTube, Castbox सभी जगह उपलब्ध हैं। तो कहीं भी जाए और हमें सब्सक्राइब करें, हमें रिव्यू भेजें। इसी के साथ आज का एपिसोड समाप्त हुआ। आप सुन रहे थे कहानी जानी अनजानी पियूष अग्रवाल के साथ, जो कि IndiPodcaster की एक पेशकश है। तो हम आपसे मिलते रहेंगे हर शुक्रवार। तब तक के लिए अपना ध्यान रखिए, स्वस्थ रहिए और मुस्कुराते रहिए।